कैसे आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। स्टडी की क्लासेस अब सीधे मंडे से चलेंगे, ठीक है। मंडे से क्योंकि फॉरेस्ट गार्ड का पेपर भी आपका एंड हो जाएगा और क्योंकि ज़्यादातर बच्चे उसी के लेवल की तैयारी कर रहे हैं, फॉरेस्ट गार्ड के लेवल की, तो फिर अभी क्लास देना फिर सही भी नहीं है। थोड़ा सा मैं भी बिजी हूँ, ठीक है, क्योंकि कल ऑफ है, दो दिन फिर छुट्टी होती है सैटरडे संडे, तो तुम थोड़ा मैं भी कहीं बाहर जाना है, तो इस वजह से आपकी मंडे से ही क्लासेज आ पाएंगी, ठीक है। इसके अलावा चूँकि अब संडे तो को पेपर तो हो ही जाएगा जैसा भी है, आप, आप लोगों की तैयारी हो भी चुकी है, लेकिन एक चीज़ याद रखना बच्चों, आपको कुछ नहीं, इस बार आपको एक चीज़ ध्यान रखना है 223 में, 2023 में, क्योंकि आप यहाँ पे क्विट मत करना। यानी आप लोग बार-बार ये सोचेंगे कि नहीं पढ़ते हैं, छोड़ देते हैं, मन भी नहीं लगता है, ये आप मान के चलिए, अगर आप तैयारी करते आए हैं, आप तैयारी करने वाले छात्र हैं, अगर आप ये सोचेंगे नहीं यार आप छोड़ो क्विट कर देते हैं, ऐसा बिल्कुल मत करना, कम से कम 2023 तक, ठीक है। मैं बार-बार आपको ये मतलब अवेयर कर रहा हूँ, बार-बार आपको मैं जागरूक इसलिए करता हूँ क्योंकि कई बार क्या होता है ना कि बच्चा पढ़ता है पढ़ता है, फिर वो थोड़ा सा एक स्टडी जो होती है बहुत उबाऊ सी हो जाती है, जब उसको ये लगने लगता है कि यार परिणाम नहीं मिल रहा है। मतलब कई बार ये सोचता है छात्र कि परिणाम नहीं मिल रहा, आखिर हम कब तक इस स्टडी को करें, कब तक हम पढ़ते रहें। तो मैं इसका इसके लिए एक ही जवाब दूंगा बच्चों, क्योंकि किसी के कहने से, किसी के समझाने से अगर हमारे अंदर फिर से एक पुनः, मतलब ये कह सकते हैं आपकी जागृति आ जाती है, यानी एक हमारा पुनर्जागरण हो जाता है। सुना होगा ना आपने, जैसे भारत में पुनर्जागरण, यूरोप में पुनर्जागरण। पुनर्जागरण का क्या मतलब कि पहले ये लगता है कि यार हम कहाँ हैं, हम सोए हैं, हम उठे हैं, अचानक से बस में बैठे हैं, बस में बैठे बैठे नींद आ रही, ब्रेक लगाता है ड्राइवर, उसके बाद अचानक झटका लगता है, लगता है कि यार हम कहाँ पहुँच गए। ये जो उस टाइम पे अचानक से हमारे अंदर एक अवेयरनेस आती है, यार क्या हो गया ऐसे ना, उसी को पुनर्जागरण कहते हैं। यही आपके लिए भी लागू होता है। मतलब जो जैसे आप बिल्कुल ऐसा लग रहा हो कि नीरस है ज़िंदगी, कुछ नहीं हो रहा, न तैयारी हो रही, न पढ़ाई हो रही, न पढ़ाई में मन लग रहा, कई बार ये सोच रहे होंगे कि आगे पोस्ट है नहीं, मतलब कोई ऐसा विज्ञापन है नहीं, कब आएगी विज्ञप्ति, क्योंकि कई लोग R O R O, lower P C S, upper P C S, B P D O, V D O re exam और वन दरोगा री एग्जाम, कई चीज़ों के कयास लगाए बैठे हैं कि अब होगा, कब होगा, जैसे भी होगा। मैं इस चीज़ के लिए एक ही चीज़ आपसे कहूँगा, ये जब भी हो 2023 को पढ़ लो, ठीक है, क्योंकि ये सडनली अगर आपकी डेट आ जाएगी फिर आप अफरा तफरी करोगे, फिर आपको लगेगा कि यार ये भी पढ़ना है वो भी पढ़ना है, क्योंकि ये जो ऑफ सीजन होता है, ऑफ सीजन में जो छात्र तैयारी करता है उसके लिए मुझे नहीं लगता कि वो कभी भी ज़िंदगी में या किसी भी एग्जाम में मात खाएगा। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो ऑफ सीजन जो होता है उनका, उस ऑफ सीजन के अलावा अदर टाइम पे वो स्टडी तो कर लेते हैं, लेकिन जैसे आजकल लग रहा होगा आपको, क्योंकि कई लोगों का फॉरेस्ट गार्ड का पेपर नहीं हुआ, जिसका फॉरेस्ट गार्ड है वो तो पढ़ ही रहा है, ठीक है, लेकिन बाकी को कोई अभी पक्का डेट नहीं है कि कब वीडियो वीडियो एग्जाम होगा, कब दरोगा का विज्ञापन आएगा, कब आर ओ आर ओ विज्ञापन आएगा। तो ये एक मान के चलिए कि क्योंकि कैलेंडर दिया हुआ है, बट अगर हमारे पास विज्ञप्ति जब तक नहीं आ जाती है, हमें ये लगता ही लगता है कि यार ये ऑफ सीजन है, मतलब कैसे पढ़ें।
लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप पढ़ पाने में सक्षम हैं, अगर आपको लग रहा है कि नहीं मुझे ट्राई करना चाहिए, मुझे कोशिश करनी चाहिए, अभी जहां पूरी दुनिया अगर आराम कर रही है, पूरी दुनिया अगर सो रही है, इस समय पे अगर मैं मेहनत करूं, मैं दिखा दूंगा, जब रिजल्ट आएगा, जब एग्जाम होगा, मैं अपना परचम लहराऊंगा। इस प्रकार का एक जुनून आपके अंदर होना चाहिए। क्योंकि देखिए आप कितनी भी कोशिश कर लीजिए पढ़ाई से छोड़ने की, जब तक आपके पास इस पढ़ाई के अलावा दूसरा विकल्प नहीं होगा, कहने का सीधा सीधा मतलब है विकल्प नहीं होगा तो आप कितनी कोशिश कर लीजिए आप इससे दूर नहीं रह सकते। आप एक महीना पढ़ाई छोड़िए, दो महीने पढ़ाई छोड़िए, उसके बाद आपको फिर लगने लगेगा कि यार अब मैं क्या करूं, जब विकल्प नहीं है तो क्या कर लोगे बताओ। इसीलिए पढ़ाई देखो ये तो ज्ञान की चीज़ है ना बच्चों, स्टडी तो आपको करती रहनी चाहिए। और मैं तो ये कहूँगा जिस समय पे पेपर नहीं होते या एग्जाम डेट पता नहीं होती या विज्ञापन नहीं होते, तो उसमें हमेशा एक अच्छे लेवल की स्टडी करनी चाहिए। उससे क्या होता है, उससे सीखने को मिलता है। वन लाइनर ये वो तो ये सिर्फ एग्जाम टाइम की बात है, चलो एग्जाम डेट आ गई, वन डे एग्जाम है, हम पढ़ लेते हैं, रट लेते हैं। लेकिन आजकल का जैसा टाइम है, इसीलिए तो मैं आपको डीप स्टडी की क्लासेस दे रहा हूँ। मैं चाह रहा हूँ कि जैसे फॉरेस्ट गार्ड का पेपर एंड हो जाए, उसके बाद मंडे से हम प्रॉपर दो दो दिन की क्लास पॉलिटी, हिस्ट्री और आपका जो ज्योग्राफी है, उसके अलावा साथ ही आपका एक दिन उत्तराखंड, इस तरीके से हम लेके चलेंगे। तो दो तीन चार महीने अगर हम इस तरीके से पढ़ाई करेंगे तो फिर हमारा लेवल बहुत मतलब एक उत्कृष्ट श्रेणी में आप लोग कह सकते हैं कि आ जाएगा। और ये बहुत बच्चों नामुमकिन नहीं होता, क्योंकि आप लोग एक चीज़ याद रखना, जितना आप वन लाइनर में पढ़ेंगे, वन लाइनर के क्वेश्चन रटेंगे, याद करेंगे, एक दो तीन चार, समय आप उतना ही देंगे। और अगर उतनी ही चीज़ अगर आप डीप स्टडी को दे दोगे तो आपके लिए एक तो वन लाइनर कम पढ़ने पड़ेंगे, समझ में अच्छे से आएगा, याद नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि समझ के पढ़ा होगा तो वैसे ही याद रहेगा। तो मैं आपसे यही कहूँगा बच्चों, आप भले ही कितना भी भागने की कोशिश कीजिए, मतलब आप पढ़ाई से कितना भागने की कोशिश कीजिए, भाग नहीं पाओगे। अगर भागने की भी सोचोगे, नोटिफिकेशन आ जाएगा study with yogesh से कि आज ये वीडियो आ गई, कल वो वीडियो आ गई, वो तो चलता रहेगा, ठीक है। तो इसीलिए देखो मैं ये भी नहीं कहूँगा कि आप आजन्म पढ़िए, क्योंकि कई लोगों को लगता होगा कि सर इसीलिए कह रहे हैं कि यार चलो हमारा टाइम पास भी हो जाएगा, सर का भी जो है व्यूज़ बढ़ जाएंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं है, मैं आपसे कभी ऐसा नहीं कहूँगा। मैं आपसे ये कहूँगा जब तक विकल्प नहीं है आपके पास, हाँ इससे बेहतर अगर आपका विकल्प है, अगर आपको कोई स्वरोजगार मिल रहा, आप अपना काम शुरू करने लगे, वो तब तो बहुत अच्छी बात है, या आप कहीं पर जॉब कर रहे हैं तब कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप घर पे भी बैठे हैं, कुछ कर भी नहीं रहे और पढ़ भी नहीं रहे, फिर तो ये तो बहुत ज़्यादा नीरस हो जाएगा। आपको हमेशा अपने आप को मोटिवेट रखना होगा। आप हमेशा ये सोच के चलिए कि आज नहीं तो कल मेरा भी दिन होगा, क्योंकि इसका इस देखिए कई लोग तो हैं जिसका आज तक एग्जाम नहीं निकला है, दो तीन तीन साल से चार साल से पढ़ाई कर रहे हैं, उनका एग्जाम ही नहीं निकला। अब आप बताइए आपका एग्जाम ही नहीं निकला, अब दो एग्जाम आपके सामने, तीन एग्जाम, कनिष्ठ सहायक जो अभी सात सौ छियालीस वाला है जिसकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रही है, इन बच्चों ने भी तो दो ढाई तीन साल से तप किया है। देखिए रिजल्ट आने के बाद, सब कुछ होने के बाद, अपने मार्क्स पता होने के बाद इन लोगों को कैसा होता होगा डेली जब पेपर कैंसिल पे कैंसिल पे कैंसिल हो रहे थे, यानी हर पेपर जो है कैंसिल किया जा रहा था, इनके दिल में क्या गुजर रही होगी। इसी प्रकार जो बीपीडीओ वीडियो स्नातक स्तरीय परीक्षा थी, उसमें जो अपनी मेहनत से निकले छात्र थे, मैं ये नहीं कह रहा कि कैसे आइडेंटिफाई करोगे, कैसे क्या करोगे, ये क्वेश्चन पूछने की जरूरत नहीं, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ जो उसमें वास्तव में अपनी मेहनत से निकले छात्र होंगे उनके दिल पे क्या गुजरी होगी, या वन दरोगा पे जो अपनी मेहनत से निकले होंगे उनकी दिल पे क्या गुजरी होगी। तो बच्चों ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखना होगा, क्योंकि समय बदलने में समय नहीं लगता, मुसीबतें सबके सामने आती है, मुसीबतों का पहाड़ भी इंसान के सामने आता है, तो आपको डट के रहना चाहिए। और ये तो सिर्फ एक क्षेत्र है, इसमें कुछ नहीं, ना आपको कोई गाली दे रहा, ना कोई आप चोरी करने को कह रहे हैं आपसे कोई, ना कोई डकैती करने को कह रहे हैं, ना किसी के साथ झगड़ा करने को कह रहे हैं, आपसे सिर्फ यही तो कहा जा रहा है कि एटलीस्ट 2023 का जो वर्ष है उसमें आपको पढ़ाई करनी चाहिए। या 2023 नहीं भी करते हो, जो आपने एक एग्जाम सोचा हुआ है, जो आप सोचते हैं कि मैं इस एग्जाम को क्रैक करूं या मैं इस एग्जाम के लिए पढ़ूं, उतना आपको पढ़ना चाहिए। और इस समय पे पढ़ना जब कोई बहुत ज़्यादा छात्र एक्टिव नहीं रहता, बहुत मतलब नीरस टाइप का लगता है कि यार कब एग्जाम होगा क्या होगा, इस समय पे भी जो छात्र पढ़ पा रहा होगा उसके लिए देखना कितना राह आसान हो जाती है। जब कई, क्योंकि कई, मैं आपको बता रहा हूँ वास्तव में होता क्या है, 90% से अधिक छात्र मौसमी होते हैं। यानी मौसमी, आप मौसमी का सेंस कहने का ये मतलब है कि वो सिर्फ और सिर्फ तब अपनी स्टडी को समय दे पाते हैं या तब वो आ, आ, मतलब अफरा तफरी में पढ़ने लगते हैं जब उनके सामने विज्ञापन भी आ जाए या विज्ञापन आने के बाद एग्जाम डेट पता हो तब वो पढ़ते हैं। और 10% ही ऐसे लगभग छात्र होते हैं, 5 से 10% जो बेमौसम भी पढ़ते रहते हैं। वो अपने नॉलेज के लिए पढ़ते हैं, वो अपने करियर के लिए पढ़ते हैं, वो ये जानते हैं कि 2 से 2.5 साल 3 साल अगर हम अच्छे से स्टडी कर लेंगे तो हमारे लिए राह आसान हो जाएगी। एग्जाम निकालना क्या है बताइए, एक बार खुद सोचिए। अगर आप एक बार ढंग से पढ़ लें, अच्छे से पढ़ाई कर लें, लेकिन ढंग से पढ़ने की परिभाषा भी आपको पता होनी चाहिए। किसी के लिए तो सिर्फ वन लाइनर पे वन लाइनर पढ़ देना ढंग से पढ़ना है। कोई ये मानता है कि ना मैं लिमिटेड पढ़ूं लेकिन टॉपिक वाइज अच्छे से समझ के पढ़ूं। तो जो छात्र ये सोचता है कि ना मैं लिमिटेड पढ़ूंगा, टॉपिक वाइज अच्छे से समझ के पढ़ूंगा, एक तो उसको समय भी कम लगता है पढ़ने में। आप याद रखना, जो वन लाइनर इतने सालों से पढ़ रहे हैं और जो सिर्फ और सिर्फ सेलेक्टेड टॉपिक बिल्कुल समझ के पढ़ता है, उन दोनों को कंपैरिजन करना, जो सेलेक्टेड और आपका टॉपिक समझ के पढ़ता है उसका नॉलेज भी ज़्यादा होगा, उसके मार्क्स भी ज़्यादा आते होंगे क्योंकि वो समझ के पढ़ता है। और जो वन लाइनर वाला है जो सिर्फ और सिर्फ रट के पढ़ता है वो हमेशा कंफ्यूज रहता है, एग्जामिनेशन हॉल पर जाएगा वो कंफ्यूज हो जाएगा। वन लाइनर सिर्फ और सिर्फ तब यूजफुल होते हैं बच्चों जब आप एक बार सही तरीके से तैयारी कर चुके होते हैं और उसके बाद आपको पता है कि यार एग्जाम का नेचर, एग्जाम का पैटर्न वन लाइनर बेस है, तो मुझे कम से कम वन लाइनर की स्टडी करनी चाहिए, तब वो काम करता है। अब कई लोगों को ये लगता है कि प्रैक्टिस सेट करने से हमारा सिलेक्शन होता है, ऐसे भी तो लोग होते हैं ना कि उनको लगता है कि ना हम प्रैक्टिस सेट पे प्रैक्टिस सेट करेंगे हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। नामुमकिन है, साफ साफ है, कड़वा है, नामुमकिन मान के चलिए। जिसने ये सोच दिया प्रैक्टिस सेट करके हम लोग सिलेक्शन ले लेंगे या हमारे अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, नामुमकिन है। प्रैक्टिस सेट तब यूजफुल होता है जब आप एक बार अपने स्तर से बेहतर तरीके से टॉपिक कवर कर चुके हैं, अपने सिलेबस को कवर कर चुके हो। जब आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाता है, पूरे सिलेबस को आप छांट चुके होते हैं, अच्छे से उसकी स्टडी कर चुके होते हैं, उसके बाद उस सिलेबस पे आधारित अगर प्रैक्टिस सेट मिल रहा है, यानी कहने का मतलब उस सिलेबस पे आधारित, पता लगा प्रैक्टिस सेट यहाँ ग्रुप सी के एग्जाम की सिलेबस पूरा पढ़ दिया और प्रैक्टिस कर, सेट करने जा रहे हो आ, किसी दूसरे एग्जाम के लेवल की, तो फिर ऐसे नहीं होता। आपको सिलेबस भी देखना होगा कि सिलेबस में क्या है, और प्रैक्टिस सेट बनाने वाले को भी ये सोचना होगा कि यार मैं नाइन्टी परसेंट तक तो सिलेबस के इर्द गिर्द अपने क्वेश्चन रखूँ। टेन परसेंट होता है वो विविध टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं, वो हट के हो जाते हैं, वो आपने सोचे भी नहीं होते, वो चल जाता है, ठीक है। तो इतना अगर आप करोगे तब जाके आपका प्रैक्टिस सेट करना सार्थक होगा, अन्यथा ये सारी की सारी चीज़ें आपकी धरी की धरी रह जाएंगी, आपका समय भी निकलेगा, आपको कुछ मिलेगा भी नहीं, आपको लगेगा मैं बहुत कुछ कर रहा हूँ, आपके ना मार्क्स आएंगे ज़्यादा ना कुछ होगा। तो इसीलिए बच्चों ऑफ सीजन भी है तो उसमें हार नहीं माननी है। पीछे क्यों हटना है बताओ, क्यों हटोगे पीछे, क्या कॉज है पीछे हटने का? कोई ऐसा वैलिड रीजन बता दो जिससे कि आप इस वर्ष एटलीस्ट, मैंने क्या कहा दो हज़ार तेईस, क्योंकि चौबीस में फिर लोकसभा इलेक्शन होंगे, लोकसभा इलेक्शन से पहले पहले जितने विज्ञापन आने आ जाएंगे, एग्जाम होने तो हो जाएंगे, उसके बाद पता नहीं फिर दो हज़ार चौबीस के बाद कब आपके विज्ञापन आएंगे, कब, क्योंकि विभागों में अगर ये जो विज्ञापन जो कैलेंडर दिया है, अगर ये भर्ती भी अगर एक साल के अंदर पारदर्शी तरीके से पूरी हो जाए तो फिर तो क्या कहने बताओ, इतने बच्चों को रोजगार तो मिलेगा ना। तो उसमें हो सकता है क्योंकि पिछले कुछ समय से हालात विपरीत थे, यानी दो हज़ार बाईस का साल देखो आप, दो हज़ार इक्कीस से स्टार्टिंग मान के चलो, इक्कीस मिड मिड से, और बाईस का पूरा का पूरा साल लगभग इन्हीं भर्ती जो अ, माफिया थे, जो भर्ती दलाल थे, उन लोगों ने आप लोगों के करियर पे एक प्रकार से बट्टाधार कर दिया। यानी बट्टाधार का मतलब होता है उन्होंने आपके साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ किया। अब उस खिलवाड़ के बाद चीज़ें जांच होती हैं, चीज़ें पकड़ में आती हैं, भर्ती रद्द होती है, री एग्जाम होते हैं, भरोसा दिलाया जाता है कि पारदर्शी तरीके से आपके एग्जाम होंगे, और अगर पारदर्शी तरीके से हो जाते हैं तो फिर इसमें आपका सिलेक्शन क्यों नहीं हो सकता है, ठीक है। तो हम ये मान के चल रहे हैं कि जैसा कहा गया है आयोग के द्वारा कि अब ऐसा नहीं होगा, यानी हम नकेल कसेंगे या सरकार के द्वारा, तो अगर ऐसा हो जाता है तो फिर आपके लिए भी तो एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। भुनाइए इस मौके को, इसको यूज कीजिए, सोचिए कि यार जहां इतने साल हमने दे दिया तो एक साल क्यों ना और दे दें। और एक साल मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आपको पता तो है ही कुछ विज्ञापन आने ही आने हैं, आने इसलिए अब कई चीज़, कई लोगों को लगता है कि आर ओ आर ओ पिछले दो हज़ार इक्कीस बाईस से कह रहे हैं कि आएगा आएगा, अभी तक नहीं आया। बच्चों उसका मेन कॉज देखो, मैं ये मान के चल रहा हूँ क्योंकि अठारह जून को एग्जाम की डेट दी हुई है, हम अठारह जून के एग्जाम की डेट के आधार पर तैयारी करेंगे, क्योंकि डेट तो आपके पास है ना अठारह जून। विज्ञप्ति तीस अप्रैल को भी आए, पाँच मई को भी आए, उसने तो पहले ही कह दिया कि अठारह जून को एग्जाम होगा। इसमें सबसे बड़ा पेच जो फंसा है, विभागों में दिव्यांगजनों के चिन्हीकरण का पेच फंसा हुआ है।
वो जो पद हैं उसके आधार पे, चिन्हीकरण के आधार पे निर्धारित होंगे। इसी वजह से आपका विज्ञापन लेट है। अधियाचन तैयार है, बन के सब तैयार है, आयोग ने अपना फॉर्मेट बना के रखा होगा, सब कुछ किया होगा। जैसे ही शासन स्तर से विभागों से अधियाचन प्रेषित किए जाएंगे, आपका विज्ञापन within two days three days प्रकाशित कर दिया जाएगा, यानी निकाल दिया जाएगा उसको। तो आप इतना तनाव लेने की जरूरत नहीं है। गवर्नमेंट भी जानती है कि हमने क्या किया, कैलेंडर दिलाया है, आयोग ने कैलेंडर दिया है, कहीं ना कहीं विभागों को भी प्रेशर है, काम अपने युद्ध स्तर पर चल रहा है। ये वाला तो जितना मुझे पता है कौन सा, दिव्यांगजनों के चिन्हीकरण वाला, और कार्मिक विभाग का जल्द से जीओ अगर जारी हो जाता है तो आपके सारे विज्ञापन आउट हो जाएंगे। उसमें आर ओ ए आर ओ आप कहिए, प्रवक्ता आप कहिए, लोअर पीसीएस कीजिए, अपर पीसीएस कहिए, दरोगा तो खैर अलग है, ठीक है, दरोगा का विज्ञापन भी आना है, बंदी रक्षक की फिजिकल की डेट आ गई है। इसके अलावा अगर बीपीडीओ वीडियो, मैं अगर कह रहा हूँ, ठीक है, अगर बीडीओ बीपीडीओ री एग्जाम होता है या आपका जो वन दरोगा का एग्जाम होता है, तो कहीं ना कहीं 2023 के में आपके पास एक मकसद तो है पढ़ने का, क्यों छोड़ रहे हो बताओ? कुछ अनावश्यक तो है नहीं, ऐसा तो नहीं कि आपको बॉटम से स्टार्ट करना है। आप इतने इतने राह तक चल चुके हैं, 2021 पढ़ा, 20 पढ़ा, 22 पढ़ा, 23 में भी आप एंट्री कर चुके हैं, तो जहां 2-3 साल आप दे चुके हो तो कम से कम इन विज्ञापनों के लिए जो आपके सामने आने वाले हैं या जो पद प्रकाशित होंगे उसके लिए तो आपको एटलीस्ट समय देना ही चाहिए। आप क्यों मतलब इससे हम क्विट करें, क्यों हम इससे एग्जिट हो जाएं? तो इतना हमें सोचना ही सोचना होगा बच्चों, नहीं इस बार हम नहीं रुकेंगे, 23 वाला ईयर हम बहुत प्यार से देंगे। और इसमें एक बहुत बड़ी अच्छी बात यह है, खूबसूरती भी कह सकते हो आप, जहाँ इतने साल परेशानी रही, ज्वाइनिंग नहीं हुई किसी की भी, कनिष्ठ सहायक के इतने बच्चे ज्वाइन होंगे तो अच्छा लगता है बच्चों में। मतलब देखिए पॉजिटिव मैसेज उन लोगों के लिए जाना चाहिए जो अभी तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि जो निकल गए वो तो निकल गए, वो तो बढ़िया है, वो यूके ट्रिपल एस सी के आगे जाके फ़ोटो भी क्लिक करेंगे, उसके बाद स्टेटस पे भी लगाएंगे, उसके ऊपर एक लाइन भी लिखेंगे कुछ, अभी तो मुट्ठी भर ज़मीन नापी है, अभी तो पूरा आसमान नापना है। वो अच्छी बात है, वो होता है, ठीक है, एक एक्साइटमेंट होती है, सभी के साथ होती है। तो इस प्रकार के स्टेटस वगैरह भी लगाएंगे तो अच्छी बात है, एक पॉजिटिव मैसेज निकलता है उससे, ये निकलता है कि हाँ किसी को तो मिल रहा, आज इसको मिला तो कल मुझे मिलेगा। और सही तरीके से देखिए, अगर पुलिस कांस्टेबल के लोग बच्चे निकल जाते हैं 1600 बच्चे, उसके अलावा कनिष्ठ सहायक के हैं, पटवारी एग्जाम के बच्चे निकलेंगे, इसके अलावा कनिष्ठ सहायक ukpsc के छात्र निकलेंगे, ठीक है, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा मास जो है कहाँ आ जाएगा, सरकारी सेवा में आ जाएगा। और वो कोई अदर नहीं होंगे, वो आप लोगों के बीच के ही लोग होंगे, आप लोगों के साथ तैयारी करने वाले होंगे, आप लोगों के ही दोस्त होंगे, कई ऐसे छात्र होंगे उसमें, ठीक है। तो इसमें ये चीज़ याद रखना कि आप लोगों को इस समय पर छोड़ने मतलब तैयारी छोड़ने का कोई भी फायदा नहीं होगा। दूसरी चीज़, कई लोग दूसरे विभागों में पोस्टेड हैं, कई लोग फॉरेस्ट गार्ड में हैं, कई लोग आपका ये जो आबकारी में हैं, कई लोग आपका जो आरटीओ या जो मतलब ऑफिस होता है आर टी ओ या आर टी ओ के इनके साथ है। तो उन बच्चों को भी अब कई मुझे जैसे मैसेज आता है मतलब फेसबुक पे या इंस्टाग्राम पे या टेलीग्राम पे जहाँ भी आते हैं, तो बच्चे लिखते हैं उसमें जो ऑलरेडी जॉब में, सर हमारे साथ वाले इधर उधर निकल चुके हैं, हमें भी तैयारी करनी है, कहाँ से शुरू करें आपकी क्लासेस। देखिए जॉब मिल जाना एक स्टेप है, एक पड़ाव है, और जॉब मिलने के बाद उसके साथ कंटिन्यू करना या उसी जॉब में रह पाना ये बड़ा टिपिकल टास्क है बच्चों। वहाँ से फिर एक दो साल के बाद क्या होने लग जाता है कि ना मैं फिर आगे बढ़ूँ। इसीलिए पढ़ाई छोड़ने का तो कोई औचित्य ही नहीं है उन लोगों के लिए भी जो ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुके हैं और जिनकी आप उम्र बची है। आप यकीन नहीं करोगे क्योंकि आप तो इंडिविजुअल है, हमें कोई भी छात्र हो या मैं ही क्यों ना हूँ, जॉब में आने से पहले ये लगता है कैसे ही एक बार जॉब मिल जाए, मतलब कैसे ही एक बार करियर सेटल हो जाए, और सबसे बड़ी प्रायोरिटी होनी भी यही चाहिए कैसे ही एक बार हम सेटल हो जाएं। उस समय हम ये नहीं सोचते ना यार जॉब लग जाएगी तो फिर आगे, कई लोग सोचते ना बहुत पढ़ दिया यार हमने, बहुत मेहनत की है लाइफ टाइम, अब हम लोग जो है ज़्यादा पढ़ाई नहीं करेंगे, अब हम घूमेंगे फिरेंगे मस्ती करेंगे। लेकिन अगर आप एक बार नॉर्मल या ग्रुप सी या ग्रुप डी या कहीं इन इस स्तर के जॉब में आते हैं तो दो ढाई तीन साल चार साल वहाँ काम करने के बाद आपको रियलाइज होने लगता है ना यार मैं थोड़ा सा अब आगे बढ़ूँ। मतलब ये वास्तविकता है बच्चों, आप देखना, आप महसूस करना। अभी जो कहीं सहायक निकले उनको अभी कुछ ज्वाइन करने दो, उसके बाद कुछ सालों बाद उनको ये लगने लगे ना यार अब मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ूँ, तो वहाँ पे भी उनको पढ़ाई का ही सहारा लेना पड़ता है। तो यही एक सहारा होता है जहाँ एक नॉर्मल छात्र, एक मध्यम वर्गीय छात्र, एक सामान्य परिवार से आने वाला छात्र जो बहुत ज़्यादा धन बल का प्रयोग नहीं कर पाता है या जिसके पास है नहीं, जो सही तरीके, फेयर तरीके, फेयर सिस्टम पे बिलीव करता है, और होना भी हर चीज़ फेयर चाहिए, हम तो ये कहते हैं, तो उसको ये लगने लगता है कि ना मैं और आगे बढ़ूँ, तो वहाँ क्या काम आएगा आपके, फिर से आपकी स्टडी काम आएगी। तो अभी से अगर आपका टच बना होगा एक बार, क्योंकि अभी आप खाली हैं, क्योंकि बाद में जॉब के साथ पढ़ाई कर पाना बहुत टिपिकल टास्क हो जाता है, बहुत एक अपने आप में कह सकते हो कि हार्ड चीज़ हो जाती है। अभी का जैसा माहौल नहीं रहता, उसके बाद थोड़ा सा वहाँ पे परेशानियाँ आती ही आती, क्योंकि समय नहीं मिल पाता है। अब देखिए मैं खुद आपको पढ़ा पा रहा हूँ, वो मैं एडजस्ट जानता हूँ कि कैसे जॉब के साथ पढ़ा पाना, मतलब कितना कैसा टास्क है। चलो फिर भी हमने अपनी चीज़ें छोड़ दी, अपने लिए पढ़ना छोड़ के आपको पढ़ाना शुरू कर दिया। कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ करना था, लाइफ में पुण्य करना था, शिक्षा के दान से बेहतर ध्यान कुछ है नहीं, ये आप भी जानते हैं। तो अगर आप मैं, मैं आपको गाइड कर रहा हूँ, मैं आपको समझा रहा हूँ, बुझा रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ कि 2023 एटलीस्ट आप लोग तैयारी कर लेना जो आपके सामने विज्ञापन आने वाले हैं, क्योंकि ये एक मौका है बच्चों। ये मौका इसलिए है, अलग-अलग विभागों में बच्चे सेलेक्ट हो जाएंगे तो फिर जो बचते हैं उनका नंबर आता है। तो क्यों हम लास्ट मोमेंट पे आके क्विट कर दें, क्यों हम लास्ट मोमेंट पे आके अपने आप को पीछे खींच लें। तो पीछे बिल्कुल भी नहीं जाना, बिल्कुल भी मतलब अपना जो है डगमगाना नहीं है अपने रास्ते से, अपनी मंजिल से अडिग रहना है। जहां थे उसको और स्ट्रांग करना है, जो कमियां थी उसको और बेहतर बनानी है, जहां कमी है, जो सेक्शन कमजोर है उसको और मजबूत बनाना है। और जब ऐसे सोचोगे, इस प्रकार की जब विचारधारा लाओगे, इस प्रकार की जब आपके अंदर थिंकिंग आ जाएगी, तो आपका घर वाला भी, यानी आपके घर वाले, माता पिता, भाई बहन, वो भी आपको सपोर्ट करने लग जाएंगे। क्योंकि अगर आप खुद नीरस पड़ जाएंगे, खुद नाराज हो जाएंगे, खुद निराश हो जाएंगे, फिर घर वालों को भी क्या लगने लगता है कि यार इसके बस की कुछ नहीं है। क्योंकि मोटिवेट आप ही कर सकते हो अपने घर वालों को। स्टडी में बहुत पावर है बच्चों, ये आपको हीरो मतलब जीरो से हीरो बना सकती है, रंक से राजा बना सकती है। पढ़ाई एक ऐसी चीज़ है, ज्ञान एक ऐसा चीज़ है जहां आपकी कदर होती है, आपकी वैल्यू होती है। आपके पास कितना पैसा है ये कोई मायने नहीं रखता, आपके पास बहुत बेहतर लेवल का नॉलेज है तो आप अपने लिए कहीं ना कहीं से कोई ना कोई चीज़ बना ही लेंगे, रास्ता ढूंढ ही लेंगे, ठीक है। तो पीछे बिल्कुल नहीं हटना है, लगे रहना है, डटे रहना है। फिर मिलेंगे अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.